दिली शराब निती घोटाले से जुड़े मनी लॉंडरिंग के मामले में आम आदमी पार्टी से राज्य सभा के सांसत संजिस सिंग की मुश्किले अब तक कम नहीं हुई है संजिस सिंग दिली के राज वेन्यू कोट की तरफ रुक कर चुके हैं कई बाद तो वहीं दिली हाई कोट की तरफ भी इसके अलावा वह सुप्रीम कोट से भी कही ना कहीं उमीद रख कर बैटे हैं कि सुप्रीम कोट से उन्हें राहत मिल ही जाएगी लेकिन देखा जा रहा है कि सुप्रीम कोट में भी ये मामला चल रहा है चानकारी देदे की बीते 5 मार्च मंगलवार को सुप्रीम कोट में इस मामले पर सुनवाई होनी थी लेकिन सुप्रीम कोट इस मामले में सुनवाई नहीं कर सका है समय की कमी के कारण नियाय मूर्ती संजीव खन्ना की अध्यक्षता वाली पीट ने संज सिंग के दुआरा जो उनकी जमानत याचका दायर की गई थी उस जमानत याचका को खारिस करने के दिल्ले उच्छ नियाले के साथ फरवरी के फैसले के खिलाफ दायर विशेश अनुमत याचका को इस्थगित कर दिया है आपको जानकारी दे दें कि इस मामले को लेकर ये जानकारी सामने आई है कि कम्प्यूटर क्रत मामले की स्थितिक अनुसार याचका बोर्ड पर बनी रहेगी और इसे पांच एपरेल को अस्थाई रूप से सुचिवद्ध किया जा सकता ह इससे पहले इसमें नियायमूर्ती दीपांकर दत्ता भी शामिल थे प्रवरतन निदेश शाले को नोटीस जारी किया जमानत याचका को संजिस सिंग के द्वारा दायर कर एक अन्य याचका के साथ जोडने का निर्देश दिया जिसमें मनी लॉंडरिंग मामले में उनकी ग लाकपाल ने 22 दिस्टंबर को उनकी याचका को खारिस कर दिया और ये मामला लगातार बढ़ता ही चला गया लेकिन देखा जा रहा है कि संजिस सिंग को अभी इस मामले में राहत नहीं मिली है अब देखना यही होगा कि आखिरकार इस मामले में अब आने वाले समय में सिंग इस मामले में लोग सुबर चुनाव से पहले राहत पाप आएंगे या फिर नहीं बीते पिछले साल 4 अक्टूवर 2023 को एडी ने उन्हें अपनी हिरासत में लिया था इस खास रिपोर्ट में इतना ही तब तक के लिए आप देखते रहें नेक्स्ट नाइन नीव